हेलो बच्चों, welcome my youtube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे आपकी कक्षा चार की जो हिंदी भाषा की किताब है फुलवारी, उसकी कार्य पुस्तिका आपको मिल चुकी होगी और उसमें वर्क करने को दिया गया है। तो पहले हमें हिंदी किताब पढ़ लेने हैं, उसके जो है कार्य पुस्तिका में कार्य करना है। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे पाठ तेरह हौसला से आगे के लिए, और इससे पहले के जो चैप्टर हैं उनका वीडियो आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोज़ का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वो वीडियो देख सकते हैं और अपना कार्य कंप्लीट कर सकते हैं। तो करते हैं प्रारंभ। सर्वप्रथम हम देखेंगे, चलेंगे इससे जो कार्य पुस्तिका है हिंदी फुलवारी की, उसका पाठ तेरह हौसला से प्रारंभ करेंगे। यहाँ पे यहाँ आप देख रहे हैं हौसला लिखा हुआ है पाठ तेरह और दिनांक। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे दिनांक की जगह दिनांक अपन नोट कर देना है, जिस दिनांक के लिए आप कार्य करेंगे तारीख के लिए। यहाँ पहला प्रश्न हम पढ़ते हैं तो दिया दिया है कि निम्नलिखित शब्दों का उनके अर्थ से मिलान करना है। तो यहाँ आपके लिए शब्द दिए गए हैं और उनके अर्थ इधर दिए गए हैं, तो हमें मिलान कर देना है। जैसे कि बुलंदी, बुलंदी का अर्थ होता है उत्कर्ष, ऊंचा उठ जाना। दाखिला का जो अर्थ होता है वो होता है प्रवेश, किसी में दाखिला ले लेना, प्रवेश कर लेना। प्रतिभा का मतलब होता है असाधारण बुद्धिमत्ता, बहुत तेज बुद्धि वाला। हताशा का तात्पर्य होता है निराशा, और प्रतिद्वंदी का मतलब होता है मुकाबला करने वाला। हौसला का अर्थ होता है उत्साह, और लक्ष्य का अर्थ होता है उद्देश्य। ठीक है, तो ये इस तरह से हम शब्दों का अर्थ से मिलान कर देंगे। इसके बाद हम चलते हैं, इसका जो इस पाठ का नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि दिए गए प्रश्नों के उत्तर हमें यहाँ पर लिख देने हैं। इसमें पहला प्रश्न पढ़ेंगे, कक्षा में सबकी आंखों का तारा कौन था? तो इसका जो आंसर है वो है माइकल। आप ये पाठ पढ़ोगे तो आपको पता लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों की राष्ट्रीय स्तरीय जो है राष्ट्रीय स्तरीय प्रतियोगिता कहाँ होने वाली थी? तो इसका जो आंसर है वो है चेन्नई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, माइकल ने बच्चों से क्या कहा? जब माइकल अपना उद्घोष यानी जो है उद्घोष दे रहा था, उसमें कहा था कि विपत्ति के समय हौसला बनाए रखना जरूरी है। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट, इसका पेज खोल लेंगे, यहाँ दिनांक डाल देंगे। उसके बाद प्रश्न प्रश्न के लिए पढ़ते हैं तो कह रहे हैं कि निम्नलिखित मुहावरों का वाक्य में हमें प्रयोग कर देना है। जैसे पहला जो मुहावरा दिया गया है वो है आंख का तारा होना, इसका अर्थ होता है प्रिय होना। तो यहाँ इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे कि राहुल अपने दादा दादी का आंख का तारा है। नेक्स्ट जो मुहावरा है वो है रंग में भंग पड़ना, इसका अर्थ होता है खुशी में बाधा पड़ना। इसका हम वाक्य में प्रयोग करेंगे कि सोहन की बारात में कुछ शराबियों ने झगड़ा करके रंग में भंग कर दिया। नेक्स्ट आपका मुहावरा है खुशी का ठिकाना ना होना, बहुत अधिक खुशी मिल जाना, बेहद खुशी होना। काजल दसवीं पास हो गई, उसे बेहद खुशी है, उसकी खुशी का ठिकाना नहीं है।
नेक्स्ट इसका मुहावरा हम पढ़ लेते हैं तो है हिम्मत ना हारना, अपना साहस ना खोना। इसका जो वाक्य में प्रयोग करेंगे, सोहन दसवीं फेल हो गया लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी और मेहनत से पढ़ने लगा। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रिक्त स्थानों की पूर्ति कोष्टक में दिए गए शब्दों से करना है। जैसे कुछ शब्द हम देखेंगे दिए गए हैं हमारे पास, एक तो है प्रकाश, सेकंड है मित्र, हंसता हुआ, सावधान, निराशा। तो पहला हम क्वेश्चन पढ़ते हैं, इसमें है कि बालक की छोटी छोटी आंखें, घुंघराले बाल और यहाँ पर देखोगे तो हंसता हुआ फिल करना है हमें, हंसता हुआ चेहरा था। इसके नेक्स्ट देखेंगे, टीम लेकर मुंबई जाते समय मैं बहुत सावधान, सावधान यहाँ पर फिल कर देंगे। इसके बाद मंच पर धीरे धीरे प्रकाश फैलने लगा, प्रकाश ये फिल करेंगे। अब आता है माइकल ने छात्रों को बताया कि हम दोनों बचपन के मित्र हैं, मित्र यहाँ पर हम फिल कर देंगे। इसके बाद हम देखेंगे रोजी दीदी ने मुझे निराशा से उबारा, निराशा यहाँ पर फिल कर देंगे। अब चलेंगे हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ देखोगे आप पांचवा क्वेश्चन है, यहाँ पे निम्नलिखित शब्दों के समानार्थक शब्द लिखना है। समानार्थक तात्पर्य, पर्यायवाची या फिर एक ही अर्थ वाले। यहाँ देखेंगे शब्द हमें दिए गए हैं, इनके समानार्थक हमें यहाँ लिख देने हैं। तो पहला जो है मित्र है, मित्र का दोस्त भी कहते हैं मित्र के लिए, आंख के लिए हम नयन भी कहते हैं, कक्ष के लिए कमरा भी कहते हैं, खुशी के लिए प्रसन्नता कहते हैं, विपत्ति के लिए आपत्ति कहते हैं। तो इस तरह से हम ये इनके शब्दों के समानार्थक शब्द लिख देंगे। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। तो यहाँ देखेंगे पाठ के आधार पर नीचे दिए गए शब्दों का शुद्ध रूप लिखना है। यहाँ आप देखो पहला दिया है प्रतिद्वंदी, ठीक है, हम इसको सही से लिखेंगे प्रतिद्वंदी। सेकंड है चित्रकला लिखा है इन्होंने, लेकिन हमें लिखना है चित्रकला। पांच है पुरस्कार, हमें लिखना है पुरस्कार। चांदई कर दिया उन्होंने, हमें लिखना है चेन्नई। प्रतियोगिता, तो हमें प्रतियोगिताओं और बनाना है लास्ट में। अस्पतालों का मतलब होता है आपातकाल, ठीक है, या फिर आप यहाँ पर अस्पताल भी लिख सकते हैं, अस्पताल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित शब्दों का विलोम लिखकर उनका वाक्य में प्रयोग करना है। तो पहला जो शब्द देखेंगे अंधकार, इसका विलोम हम लिखेंगे तो अंधकार का उल्टा हो जाएगा प्रकाश। इसी प्रकार प्रकाश के लिए हम वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं कि ये सूर्य से हमें प्रकाश मिलता है। आशा का अपोजिट जो हो जाएगा निराशा, ठीक है। रोता हुआ का हंसता हुआ, असावधान का हो जाएगा सावधान। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिलेगा कि नीचे दिए गए यातायात से संबंधित संकेतों का आशय हमें लिखना है। आप जब कहीं रोड पे जाते हैं हाईवे पे, तो आपके लिए ये संकेत जो है बोर्ड पे लगे हुए मिल जाएंगे।
तो इन संकेतों का क्या अर्थ होता है वो हम जान लेते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं पहला गोला बना के एक हॉर्न पर जो है क्रॉस लगा दिया गया है। इसका तात्पर्य होता है हॉर्न बजाना मना है, इस जगह पे हम हॉर्न नहीं बजा सकते। सेकंड आप देख रहे हैं ये फोन का आइकॉन दिया गया है, तो यहाँ आपातकाल फोन है, यहाँ आप फोन कर सकते हैं रुककर। थर्ड दिया गया है यहाँ पर एक बच्चे को लेकर एक जो है व्यक्ति जा रहा है, तो ऐसी जगह पे आपको विद्यालय मिलेगा, ठीक है। सड़क रोड पे आपको ऐसा संकेत मिलता है तो समझ लेना वहाँ पे विद्यालय है। नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे, तो ये है आपका पेट्रोल पंप का जो है संकेत, ठीक है। ऐसा कहीं मिल जाए रोड पर समझ लेना वहाँ पेट्रोल पंप आने वाला है। नेक्स्ट देखेंगे ऐसा संकेत आपको मिल जाए तो ये समझ लेना कि दाएं हाथ पर मोड़ है, मुड़ना है। नेक्स्ट है कि गोला बना के एरो पे क्रॉस मार दिया है, तो इसका तात्पर्य होता है अंदर आना मना है। तो इस तरह के संकेत हमें जान लेने चाहिए। अब हम देखेंगे इसका नेक्स्ट पार्ट है ओणम, चौदह पार्ट है और इसका जो पहला प्रश्न है कि शब्दों का अर्थ से मिलान करना है। यहाँ हमें शब्द दिए गए हैं, ठीक है, और यहाँ पर हमें अर्थ दिए गए हैं, तो हमें मिलान कर देना है। जैसे पहले है पराक्रमी, पराक्रमी का अर्थ होता है वीर, इसके उल्लास का मतलब होता है खुशी, पर्यटक का मतलब होता है सैलानी, और संचार का मतलब होता है फैलाना, चेतना का मतलब होता है प्राण। इस तरह से हम ये मिलान कर लेंगे। इसके हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन है इसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला जो प्रश्न है कि दक्षिण भारत में केरल राज्य का एक विशेष त्योहार कौन सा है? ओणम त्योहार है, ध्यान रखेंगे। ओणम जो है श्रावण मास, यहाँ श्रावण भरा जाएगा, मास को मनाया जाता है, श्रावण मास में मनाया जाता है, और मलयालम में श्रावण मास को चिंग मासम कहते हैं, ये भर देंगे। अच्छा, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि प्राचीन काल में महाबली, महाबली यहाँ फिल करने के बाद नाम के राजा केरल में राज करते थे। इस तरह से हम ये फिल कर लेंगे। इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखेंगे क्वेश्चन संख्या आपकी तीन है कि प्रश्नों के उत्तर लिखना है। केरल राज्य की राजधानी कहाँ है? तिरुवनंतपुरम में है। केरल राज्य का प्रसिद्ध नृत्य क्या है? कथकली है। केरल राज्य का प्रसिद्ध उद्योग धंधा रबड़ का यहाँ पर मेन उद्योग है, चाय भी का, चाय का भी उद्योग होता है, तो रबड़ का और चाय का हम यहाँ पर लिख देंगे। केरल राज्य की प्रमुख जो भाषा है वो है मलयालम। ओणम त्योहार के साथ किस राजा की पौराणिक कथा जुड़ी हुई है? तो इसका जो आंसर है वो है महाबली राजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें कि ओणम त्योहार कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो इसका जो आंसर है वो है चार दिनों तक मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे कि निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखकर वाक्य में हमें प्रयोग कर देने हैं। जैसे कि पहला है श्रावण मास, इसका अर्थ होता है सावन का महीना। तो यहाँ देखोगे हमारे यहाँ रक्षाबंधन जो है सावन माह में होता है, तो यहाँ पर हम वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। उल्लास का मतलब खुशी होता है, बच्चों को मेला जाकर बहुत खुशी मिली, इस तरह से वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। पराक्रमी मतलब होता है वीर, भारतीय सेना के जवान वीर हैं।
हम वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। पर्यटक का मतलब होता है सैलानी। ताजमहल को देखने बहुत से सैलानी लोग आते हैं, वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। पौराणिक का मतलब होता है प्राचीन काल की पौराणिक कथाएं बहुत प्रसिद्ध हैं या प्राचीन कहानियां बहुत प्रसिद्ध हैं, ये हम वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। यहाँ अपने पसंद के त्योहारों के बारे में हमें लिखना है, तो आपको कौन सा त्यौहार पसंद है हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं और यहाँ पर अपने जो है त्यौहार के बारे में लिख लें। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। यहाँ देख रहे हो आप ये जो है केरल राज्य के प्रसिद्ध त्यौहार ओणम के बारे में शब्द जाल बनाइए और उसके बारे में विस्तार पूर्वक लिखना है। यहाँ पर बीच में आपको लिख दिया है ओणम और उधर उधर बॉक्स दिए गए हैं। तो पहले बॉक्स में हम लिख देंगे ये चार दिन तक मनाया जाता है। सेकंड में लिख देंगे लोग घरों को बहुत सजाते हैं। इसका लिख देंगे श्रावण मास में मनाया जाता है। ओणम लोग राजा महाबली को बुलाते हैं और यहाँ देखेंगे ओणम राजा महाबली से जुड़ा हुआ है और ओणम केरल राज्य का त्यौहार है। तो ये शब्दजाल हम इस तरह से बना सकते हैं आसानी से। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट पार्ट की तरफ, वीर अभिमन्यु। आपका पार्ट ये पंद्रह रहेगा यहाँ पे। तो जो इसमें पहला क्वेश्चन आप देखेंगे कि शब्द का अर्थ लिखो, ठीक है। यहाँ आप देख रहे हैं आकाश का जो अर्थ होता है वो होता है आसमान। वीर गति का मतलब होता है युद्ध करते करते जो मृत्यु हो जाती है, ठीक है। निहत्ता का तात्पर्य होता है जिसके पास शस्त्र ना हो लड़ाई लड़ते समय। सारथी का मतलब होता है साथ देने वाला। इसका हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न संख्या दो। प्रश्नों के उत्तर लिखना है हमें। पहला प्रश्न है महाभारत का युद्ध कितने किन के बीच हुआ था, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो कौरव और पांडवों के बीच महाभारत का युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौरवों के सेनापति का नाम क्या था, तो इसका जो आंसर है वो है गुरु द्रोणाचार्य कौरवों के सेनापति थे। अभिमन्यु ने चक्रव्यूह भेदने की विद्या कब सीखी थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर है वो है माँ के गर्भ में ही अर्जुन ने वो अभिमन्यु ने जो है चक्रव्यूह भेदने की जो है विद्या सीख ली थी, क्योंकि उनके पिता जो अर्जुन थे उन्होंने जो है चक्रव्यूह भेदने की जो विद्या थी वो अपनी पत्नी के लिए सुनाई थी और उस समय जो अभिमन्यु थे वो माँ के गर्भ में थे। वहीं उन्होंने उस विद्या की कहानी सीख ली थी, लेकिन जब लास्ट द्वार तोड़ने की बारी आई थी, थी तो उस समय उनकी माँ सो गई थी, तो उन्हें जो लास्ट द्वार तोड़ने का विद्या जो तोड़ने की विद्या थी वो नहीं सीख पाए थे, इसलिए युद्ध में मारे गए थे। नेक्स्ट इसका क्वेश्चन है कि चक्रव्यूह के प्रथम द्वार पर कौन खड़ा था, तो इसका जो आंसर है वो है गुरु द्रोणाचार्य ही चक्रव्यूह के प्रथम द्वार पर खड़े थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नीचे लिखे मुहावरों के का अपने शब्दों में प्रयोग करना है। तो पहला जो मुहावरा है मुंह की खानी पड़ी, बुरी तरह से हार जाना। कौरव पांडवों से बुरी तरह से परास्त हुए थे, परास्त यहाँ पर लिख देना है।
नेक्स्ट है हाहाकार मचना, विपत्ति आ जाना। अभिमन्यु को देखकर कौरव सेना में हाहाकार मच गया, वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। डटकर मुकाबला करना, इसका अर्थ होता है लोहा लेना। युद्ध में अभिमन्यु ने कौरव सेना का डटकर मुकाबला किया, वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। शिकार होना, किसी की चपेट में आ जाना, इसका अर्थ होता है। तो यहाँ आप देखेंगे वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं कि अभिमन्यु कौरव सेना के शिकार हो गए। नेक्स्ट इसका जो प्रश्न आपको मिलेगा कि नीचे दिए गए शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखना है। तो यहाँ देख लेते हैं, हमें शब्द यहाँ पर दिए गए हैं और पर्यायवाची यहाँ लिखना है। पहला है आकाश का आसमान हो जाएगा और युद्ध का रण हो जाएगा, शत्रु का दुश्मन, धरती का भूमि और बाण का तीर। तो इस तरह से हम पर्यायवाची शब्द लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का देखेंगे, सही कथन के सामने सही तथा गलत कथन के सामने गलत का निशान लगाना है। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है पांडवों में युधिष्ठिर सबसे बड़े थे, ये सही है। जो युधिष्ठिर थे वो पांडवों में सबसे बड़े थे। सेकंड है दुर्योधन ने गुरु द्रोणाचार्य से चक्रव्यूह की रचना कराई थी, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है चक्रव्यूह के प्रथम द्वार पर दुर्योधन खड़े थे, ये गलत है, ठीक है, दुर्योधन नहीं थे खड़े थे, गुरु द्रोणाचार्य जो है प्रथम द्वार पर खड़े थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्जुन ने द्रोणाचार्य के रथ को घोड़ों समेत आकाश में फेंक दिया था, गलत है ये। यहाँ भीम ने जो है द्रोणाचार्य के रथ को घोड़ों समेत आकाश में फेंक दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दुशासन के पुत्र ने पीछे से अभिमन्यु के सिर पर गदा मार से वार किया, बिल्कुल सही है, उसके बाद ही जो है उनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वीर अभिमन्यु से जुड़े रोचक प्रसंगों को यहाँ पर लिख सकते हैं। इसमें पहला हम लिख सकते हैं कि अभिमन्यु जो थे वो अर्जुन के पुत्र थे। सेकंड, अभिमन्यु ने चक्रव्यूह तोड़ने की विद्या अपने माँ के गर्भ में ही सीख ली थी। नेक्स्ट है कि अभिमन्यु महाभारत युद्ध के दौरान युद्ध में परास्त होकर वीरगति को प्राप्त हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसमें आपके लिए मिलेगा यहाँ पे पाठ के आधार पर अभिमन्यु के विशेष गुण लिखिए। यहाँ पर गुण लिखने दें, बीच में आपको अभिमन्यु लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा और चारों तरफ बॉक्स हैं, तो हमें यहाँ लिख देने हैं कि पहला जो अभिमन्यु महान योद्धा थे, सेकंड अभिमन्यु अर्जुन के पुत्र थे, थर्ड अभिमन्यु ने रथ के पहिए से भी युद्ध जो है युद्ध में मोर्चा संभाला था। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे, अभिमन्यु के पराक्रम से कौरव सेना में हाहाकार मच गया। अभिमन्यु के अभिमन्यु को दुशासन के पुत्र ने पीछे से सिर में गदा मार दी थी। तो इस तरह से हम ये शब्दजाल बना सकते हैं। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट पाठ की तरफ। पाठ का नाम है पाठ सोलह, बच्चों का पूछताछ केंद्र। इसमें पहला प्रश्न आपको मिल जाएगा कि पूछताछ केंद्र क्यों होते हैं, तो इसका आंसर लिखेंगे लोगों की सहायता करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन मिल जाएगा कि सूर्य से, सूर्य सूरज से हमें क्या मिलता है, तो इसका आंसर है प्रकाश या फिर सौर ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेलगाड़ी आने के पहले फाटक क्यों बंद कर दिया जाता है, क्योंकि कोई दुर्घटना ना घटित हो, इसलिए रेलगाड़ी का जो फाटक है रेलवे पे वो बंद कर दिया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो छोटे बच्चों को कांच का, कांच की वस्तुओं से क्यों नहीं खेलना चाहिए? क्योंकि टूटने पर कांच जो है बच्चों के लग सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिलान करना है यहाँ पे। तो यहाँ देख रहे हो पहला हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं हमें कुछ, इसके बाद सहायता जो है कौन सी सहायता किस नंबर से मिलती है वो यहाँ देख लेंगे। तो जो पहला है 112 नंबर, ये आपका यूपी में पुलिस हेल्पलाइन नंबर है, इस पे मिलाने से पुलिस आपके लिए हेल्प करेगी। नेक्स्ट है 102 और 108 जो है एम्बुलेंस हेल्पलाइन सेवा है, यहाँ पर एम्बुलेंस आपको लेने पहुंचेगी। नेक्स्ट है 101 पे देखेंगे तो फायर ब्रिगेड हेल्पलाइन है, कहीं आग लग जाए तो 101 नंबर पर फोन करेंगे। और 103 में देखेंगे तो मेडिकल हेल्पलाइन मिलती है आपके लिए। और दस अठानवे देखेंगे तो वाल्व हेल्पलाइन मिलती है, ठीक है। ये हमारे जो है हेल्पलाइन नंबर है जो हमें हमेशा याद रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए शब्दों का विलोम शब्द में लिखना है। पहला शब्द है लड़की का लड़का हो जाएगा, पिता का माता, स्वतंत्रता परतंत्रता, गलत का सही, सवाल का उत्तर। तो ये हमारे विलोम शब्द हैं जो हमने लिखे। इसका हम चलेंगे इसके नेक्स्ट जो है प्रश्न की तरफ। रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। जो पहला है, पाठ पढ़ने के बाद ही आप इन रिक्त स्थानों की पूर्ति कर पाएंगे। सड़क के नुक्कड़ पर लकड़ी की छोटी सी, ठीक है, छोटी सी दुकान थी। नेक्स्ट है एक दिन की एक चंचल लड़की चीची, इसका नाम था चीची, सड़क पर घूम रही थी। चांद रात में रोशनी देता है और सूरज दिन में, दिन लिख देंगे। पूछताछ केंद्र शर्त लगाने के लिए बंद है, बंद यहाँ पर फिल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसका, तो यहाँ हमें क्या लिखना है, निम्नलिखित वाक्यों में विशेषता दर्शाने वाले शब्द पहचान कर लिखिए। यहाँ पर विशेषण हमें लिखना है। तो पहला वाक्य हम पढ़ लेते हैं, राम और श्याम जुड़वा भाई हैं। तो दोनों की क्या विशेषता है कि वो दोनों क्या है, जुड़वा है। तो यहाँ इस वाक्य में जो है जुड़वा एक विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन देखेंगे, वहां एक छोटी सी दुकान है। तो यहाँ दुकान तो है लेकिन उसकी विशेषता क्या है कि वो एक छोटी सी दुकान है, ठीक है, छोटी सी यहाँ पर हम यहाँ पर फिल कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि उनको तेज चिल्लाना पसंद है, चिल्लाना तो पसंद है, पसंद नहीं है, ठीक है, उनको तेज चिल्लाना पसंद नहीं है। तो इसकी जो यहाँ विशेषता देखोगे तेज, ठीक है, तेज यहाँ पर जो विशेषण लगा हुआ है। और नेक्स्ट देखेंगे कि कुत्ता बहुत चालाक है, तो कुत्ता में कौन सी विशेषता यहाँ पर है, चालाक जो है, चालाक है तो चालाक यहाँ पर विशेषण हो जाएगा। अब हम चलेंगे इसके नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट है कि रेलवे लाइन पार करते समय हमें कौन कौन सी सावधानियां जो है बरतनी चाहिए, रखनी चाहिए। तो इसका आंसर हम लिख देते हैं यहाँ पे। देखो पहला जो है, रेलवे फाटक खुलने का इंतजार करना चाहिए यदि बंद है तो। इसके बाद हम देखेंगे रेलवे फाटक नहीं है तो, जब रेलवे फाटक नहीं है तो रेलवे लाइन पार करने से पहले हमें दाएं तरफ और बाएं तरफ देख लेना चाहिए कि रेलगाड़ी तो नहीं आ रही है। जब रेलगाड़ी दिखाई ना पड़े तभी रेलवे लाइन को पार करनी चाहिए। तो ये थी आपकी जो कार्य पुस्तिका है फुलवारी, उसके कुछ चैप्टर। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।